नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Eklavya PCS में। मैं Nisheeth mishra आज आपके लिए लेकर के आया हूँ इंडियन जियोग्राफी का अगला टॉपिक। इससे पहले के टॉपिक में हमने डिस्कस किए थे भारत की चतुर्दिश बिंदु, भारत की उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम की लंबाई। इसके अलावा हमने डिस्कस किया था कर्क रेखा का भारत पर प्रभाव। हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है और कर्क रेखा का भारत की जियोग्राफी पर क्या इम्पैक्ट पड़ता है जलवायु को लेकर, इसको हमने एनालाइज किया था। आज हम इसका अगला टॉपिक लेकर के आए हैं जिसका नाम है भारत की स्थलीय सीमा। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो है भारत की Land Boundaries, भारत की स्थलीय सीमा। देखिए, इस सीमा जो होती है दो तरीके की होती हैं। पहली तो होती है स्थलीय सीमा और दूसरी होती है जलीय सीमा। जैसे इस मैप पे आप बड़ी आसानी से इसको समझ सकते हैं। देखिए, जहां जहां पर आपको लैंड बाउंड्री दिखाई दे रही है ना, जैसे ये वाला पूरा का पूरा इलाका आप देखेंगे, ये लैंड बाउंड्री है, तो ये हो गई भारत की स्थलीय सीमा। और जहां कहीं भी आपको भारत में समुद्र दिखाई दे रहा है, ये वाला इलाका, ये हो गई भारत की जलीय सीमा। तो ये भारत की जो सीमाएं हैं उसका पहला भाग है, जिसमें आज हम चर्चा करेंगे भारत की स्थलीय सीमाओं की, भारत की Land Boundaries की, कि आखिरकार वो कौन-कौन से देश हैं जो भारत के साथ लैंड बाउंड्री शेयर करते हैं और उनके साथ हमारे कौन-कौन से राज्य अपनी सीमाएं बनाते हैं। तो अगर आप इस वीडियो लेक्चर की पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा टेलीग्राम चैनल, वहां पर ये पीडीएफ आपको फ्री में मिल जाती है। चलिए, तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हम इसको। देखें भाई, भारत की जो स्थलीय सीमा है ये सात देशों के साथ लगती है। भारत की जो स्थलीय सीमा है, भारत की जो लैंड बाउंड्री है, ये सात देशों के साथ लगती है। कौन-कौन से देश हैं तो वो आप बड़ी आसानी से इस मैप पर देख सकते हो कि वो कौन-कौन से देश हैं जो हमारे साथ सीमा बनाते हैं। सबसे पहले तो पाकिस्तान हमें दिखाई दे रहा है यहाँ पर, second number Afghanistan, third number China, fourth number Nepal, fifth number Bhutan, six number Bangladesh और सेवेंथ नंबर म्यांमार। तो सीधे-सीधे ये वो सात ऐसे देश हैं जो हमारे साथ लैंड बाउंड्री शेयर करते हैं। कौन-कौन से हैं अगर हम देखें तो वो हैं विद्यार्थियों पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार। ये वो सात देश हैं जो हमारे साथ लैंड बाउंड्री शेयर करते हैं। अगर हम देखें भारत की जो पूरी जो टोटल लैंड बाउंड्री है इसकी लंबाई कितनी है, तो भारत की जो टोटल लैंड बाउंड्री है इसकी लंबाई है विद्यार्थियों 15,106 किलोमीटर। पेपर में पूछा गया प्रश्न है इसलिए इसको ध्यान रखिएगा। भारत की टोटल लैंड बाउंड्री की लंबाई कितनी है? 15,106 किलोमीटर। और भारत कितने राज्यों के साथ सीमा साझा करता है? तो भारत सात देशों के साथ सीमा साझा करता है। ठीक है, सात देशों के साथ हम अपनी सीमा साझा करते हैं, ध्यान रखिएगा इसको। चलिए अब एक एक करके हम देखते हैं कि कौन-कौन से देश जो है कौन कौन से राज्यों के साथ सीमा बनाते हैं। चलिए, तो जो पहला देश है वो है बांग्लादेश। बांग्लादेश जो है हमारे साथ चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की सीमा साझा करता है और चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की सीमा साझा करने के साथ बांग्लादेश की जो सीमा है भारत के साथ ये सबसे लंबी है, ध्यान रखिएगा। अगर कोई प्रश्न पूछे कि भारत की सबसे लंबी सीमा रेखा किस देश के साथ है तो आप जवाब देंगे बांग्लादेश। लंबाई है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। अब ऐसा क्यों है? अगर आप मैप पर देखोगे तो, तो आपको बांग्लादेश से ज़्यादा लंबी सीमा रेखा तो आपको चाइना की दिखाई दे जाएगी या पाकिस्तान की भी हमें इससे बड़ी दिख रही है, लेकिन ध्यान से अगर देखोगे तो ऐसा नहीं है। बांग्लादेश को अगर हम देखें विद्यार्थियों तो बांग्लादेश के साथ जो हमारी सीमा है कुछ इस तरीके से है। देखिए कुछ इस तरीके से ये जो है हमारी सीमा बांग्लादेश के साथ है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे कोई धागा उलझा हुआ है। अब आप अगर इसे खोल दो तो ये काफ़ी लंबा बन जाएगा। तो कुछ इसी तरीके से जो है हमारी बाउंड्री है बांग्लादेश के साथ में। ठीक, अगर हम देखें कि बांग्लादेश के साथ हमारे कौन-कौन से स्टेट अपनी बाउंड्री शेयर कर रहे हैं, कौन-कौन से राज्य सीमा बनाते हैं बांग्लादेश के साथ, तो वो हैं बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और असम। जरा मैप पर हम इसे देख लेते हैं कि कौन-कौन से स्टेट जो है जो सीमा बना रहे हैं। तो मैप पर आप बड़ी आसानी से देख पाएंगे, ये है बांग्लादेश और बांग्लादेश के साथ सबसे पहले सीमा साझा कर रहा है ये है वेस्ट बंगाल। आप देखेंगे येलो कलर में है। इसके ऊपर आपको देखिए ये दिखाई दे जाएगा असम, असम का भी हिस्सा देखिए यहाँ से टच हो रहा है। इसके अलावा मेघालय, मेघालय भी सीमा बना रहा है और इसके अलावा हमें त्रिपुरा दिखाई दे जाएगा और इसके अलावा ये जो बाउंड्री है ये मिजोरम से भी शेयर करता है। तो टोटल अगर हम स्टेट देखें कि कितने ऐसे स्टेट हैं जो सीमा बना रहे हैं बांग्लादेश के साथ, तो वो हैं वेस्ट बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। यानी टोटल पांच ऐसे स्टेट हैं जो बाउंड्री शेयर करते हैं विद्यार्थियों बांग्लादेश के साथ में। ठीक है, आप मैप पर बड़ी आसानी से इसको देख सकते हैं, बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और असम। और त्रिपुरा के बारे में मैं आपको एक बात और बता दूं कि त्रिपुरा जो है वो तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। अगर त्रिपुरा की आप लोकेशन देखोगे तो आपको तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ दिख जाएगा। मैं जरा आपको दिखा देता हूं जूम करके। देखिए ये है, ये है त्रिपुरा और देखिए तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, इधर से भी, सामने से भी और बराबर से भी, तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है त्रिपुरा राज्य, ध्यान रखिएगा। और बांग्लादेश के साथ हमारी सीमा है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बांग्लादेश के साथ ही है। आगे बढ़ें तो अगला जो स्टेट है विद्यार्थियों <clears throat> वो है चाइना, वो है चीन। चीन की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पर चीन के साथ जो हमारी सीमा है वो है तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर लंबी। तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर लंबी सीमा है चीन के साथ। और चीन की जो सीमा है इसको हम सामान्य रूप से मैकमोहन रेखा बुला देते हैं, लेकिन सामान्य रूप से अगर हम मैकमोहन रेखा को स्पेशली देखेंगे तो वो ये पूरी की पूरी रेखा जो हमें यहाँ दिखाई दे रही है, जो बॉर्डर बाउंड्री दिखाई दे रही है, ये पूरी की पूरी मैकमोहन नहीं है। इसको जब अभी हम आगे जब डिस्कस करेंगे तो जानेंगे कि मैकमोहन रेखा एक्चुअल में किधर है। अभी हम सामान्य बात कर रहे हैं तो चीन के साथ जो सीमा है, पेपर में सामान्य रूप से यही पूछता है कि चीन के साथ जो हमारी सीमा है उसे हम किस नाम से जानते हैं, तो मैकमोहन रेखा, या किन देशों के बीच में है, तो भारत और चाइना। लंबाई है इसकी तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर। अब हम देखें कौन कौन से स्टेट हैं जो बाउंड्री शेयर करते हैं चाइना के साथ। तो देखो, पहले तो बाउंड्री शेयर करता था जे एंड के, ये पूरा का पूरा जे एंड के ही है, लेकिन 5 अगस्त 2019 को जे एंड के को तोड़ दिया गया, इसको बना दिया गया जम्मू कश्मीर और लद्दाख। तो अब जो चाइना बाउंड्री शेयर करता है वो जम्मू कश्मीर के साथ ना करके लद्दाख के साथ करता है, ध्यान रखना, ठीक है। लद्दाख, लद्दाख से आप आगे बढ़ोगे तो देखिए मैंने यहाँ सर्किल कर दिए हैं, आगे आपको दिखाई देगा क्या, हिमाचल, हिमाचल सीमा साझा करता है। हिमाचल से आगे बढ़ोगे तो उत्तराखंड, उत्तराखंड से आगे बढ़ेंगे तो आ जाएगा नेपाल। अब नेपाल एक स्वतंत्र देश है तो ये हमसे इसका कोई लेना देना नहीं है। और आगे बढ़ेंगे तो देखिए ये जो मैंने इसको गोला किया है ये है आपका सिक्किम, तो सिक्किम भी सीमा साझा करता है। और बिल्कुल आप अगर फार ईस्ट में चले जाओगे तो ये है अरुणाचल प्रदेश, तो अरुणाचल प्रदेश भी सीमा साझा कर रहा है। तो अगर हम देखें कि कौन-कौन से स्टेट हैं जो सीमा बना रहे हैं चाइना के साथ, तो अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और लद्दाख, ठीक है। ये वो पांच ऐसे राज्य हैं जो सीमा साझा करते हैं विद्यार्थियों चीन के साथ, ध्यान रखना, लद्दाख, हिमाचल, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। टोटल सीमा है तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर। सीमा का नाम है मैकमोहन रेखा। अगला स्टेट है पाकिस्तान। पाकिस्तान के साथ देखें कौन-कौन से स्टेट सीमा साझा करते हैं, तो देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर एक करेक्शन है जो मैं आपको बता दूं, ये जम्मू कश्मीर यहाँ पर नहीं होगा, यहाँ पर आएगा लद्दाख। अब ठीक है, मतलब सॉरी जम्मू कश्मीर भी आएगा प्लस लद्दाख भी आएगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। मतलब जम्मू कश्मीर तो रहेगा ही क्योंकि वो तो सीमा साझा कर ही रहा है। इसके अलावा एक स्टेट और बढ़ गया यहाँ पर, उसको मैं लिख देता हूँ, वो है लद्दाख, ठीक है। अभी हम मैप से इसको समझेंगे तब आपको दिखाई देगा कायदे से। तो पाकिस्तान के साथ जो हमारी बाउंड्री है वो आप देख सकते हो, पाकिस्तान के साथ जो हमारी बाउंड्री है वो ये है पूरी की पूरी, और इसकी जो टोटल लंबाई है ये है 3323 किलोमीटर। अगर हम देखें कि कौन कौन से स्टेट सीमा साझा करते हैं पाकिस्तान के साथ, तो देखो ऊपर वाला इलाका जो है ये है लद्दाख, ठीक है। लद्दाख से नीचे आएंगे तो जे एंड के, जम्मू कश्मीर से नीचे आएंगे तो पंजाब, और पंजाब से जब आप नीचे की ओर बढ़ोगे तो ये जो आपको अरेबियन सी दिखाई दे रहा है, यहाँ पर हमारा स्टेट है गुजरात, ठीक है। तो टोटल अगर हम देखें तो इसके साथ भी अब पांच राज्य शामिल हो गए हैं। पहले चार होते थे लेकिन अब पांच हैं, क्योंकि अब लद्दाख भी इसमें शामिल है। तो ध्यान रखना, इसमें हम एक नाम और जोड़ लेंगे, वो है लद्दाख, ठीक है। अगर आपको इससे समझ नहीं आ रहा है तो हम इस मैप से इसको आसानी से देख सकते हैं। देखिए देखिए यहाँ पर आप बड़ी आसानी से इसको देख पाएंगे कि कौन कौन से स्टेट पाकिस्तान के साथ सीमा बना रहे हैं। देखिए गुजरात सीमा बना रहा है सीधे सीधे, राजस्थान सीमा बना रहा है, पंजाब सीमा बना रहा है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। इससे आप बड़ी आसानी से समझ सकते हो। तो ये वो स्टेट हैं जो सीमा बनाते हैं पाकिस्तान के साथ। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। और भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा है उसका नाम है रेड क्लिफ रेखा। ध्यान रखना, रेड क्लिफ रेखा 1947 में खींची गई थी भारत और पाकिस्तान के बीच में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला स्टेट है नेपाल। नेपाल हमारा बहुत ही अच्छा पड़ोसी देश हुआ करता था, क्योंकि 2020 में नेपाल ने कुछ ऐसे काम किए हैं और नेपाल के जो प्रधानमंत्री हैं श्री के पी शर्मा ओली जी, वो भारत के साथ संबंधों को बिगाड़ने पर उतारू हैं। इसका एक कारण ये हो सकता है क्योंकि उनकी जो पार्टी है सीपीआई, वो चाइना के प्रभाव में है और बिल्कुल इस, इस बात के पूरे पूरे चांस हैं कि वो चाइना के प्रभाव में आकर ही भारत विरोधी बयान देते हैं। जैसे उन्होंने कुछ दिन पहले नेपाल का नया नक्शा जारी किया था, जिसमें उन्होंने भारत के उत्तराखंड में स्थित कुछ जगह जिनके नाम मैं आपको जिनके नाम मैं आपको इस मैप से बताता हूं, वो है जैसे काला पानी, लिम्पियाधुरा, और ये जो इलाके हैं पूरे के पूरे, ये ये जो मैंने आप ये जो मैंने सर्किल किया है ये ही वो जगह है जिस पर अब नेपाल ने अपना दावा ठोक दिया है, ठीक है। काला पानी हो गया, लिपुलेख हो गया, लिम्पियाधुरा हो गया, तो इन इलाकों पर नेपाल ने ये कहा है, नेपाल के प्रधानमंत्री की ओर से नक्शा जारी किया गया, उसमें कहा गया कि ये जो इलाके हैं ये नेपाल के हैं और भारत ने अवैध रूप से इन पर कब्जा कर रखा है। इसके अलावा नेपाल के प्रधानमंत्री ने ये भी बयान दिया कि जो भगवान राम हैं उनका जन्म जो है अयोध्या में नहीं हुआ था, वो नेपाली थे, नेपाल में उनका जन्म हुआ था। तो इस तरीके के बयान भी उनके द्वारा दिए जा रहे हैं। अब इसके पीछे क्या सोच है ये तो वही बता सकते हैं, उनके अपने कुछ हित होंगे इसीलिए वो भारत से संबंध खराब कर रहे हैं। लेकिन चलिए हम अपने टॉपिक पर वापस लौटते हैं। तो नेपाल हमारा पड़ोसी देश है और नेपाल के साथ जो हम सीमा साझा करते हैं वो है सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर लंबी। और अगर हम देखें कि कौन कौन से वो स्टेट हैं जो सीमा बनाते हैं नेपाल के साथ, तो आप इस मैप की सहायता से बड़ी आसानी से इसको देख सकते हो।
ये है प्यारा नेपाल हमारा, और नेपाल के साथ सीमा साझा कर रहा है देखिए सीधे सीधे उत्तराखंड, इसके अलावा यूपी, इसके अलावा बिहार, और देखिए हल्का सा ये जो येलो कलर में आपको दिखाई दे रहा है ये है वेस्ट बंगाल, ये भी सीमा साझा करता है नेपाल के साथ, और ऊपर सिक्किम। ठीक है, तो ये वो स्टेट हैं जो सीमा बनाते हैं नेपाल के साथ, यूपी, यूके यानी उत्तराखंड, बिहार, बिहार के बाद वेस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल के बाद सिक्किम, यानी कुल पांच ऐसे राज्य हैं जो सीमा बनाते हैं नेपाल के साथ, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम और पश्चिम बंगाल। ठीक है, और अभी जो है विवाद भी चल रहा है, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये वो विवादित जगह है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये जो आगे की ओर निकली हुई जगह है यही विवाद का कारण है। और ये जो आगे की ओर निकली हुई जगह है इस पर नेपाल कहता है ये हमारी जगह है, और जबकि वर्तमान में इस पर भारत का कब्जा है। विवाद तब शुरू हुआ जब भारत ने यहाँ से होकर एक सड़क बनाई, चारधाम यात्रा के लिए एक सड़क बनाई। तो जब सड़क बन रही थी तो नेपाल ने कोई विरोध नहीं किया, लेकिन जब हमारे जो <clears throat> रक्षा मंत्री जी हैं उन्होंने सड़क का उद्घाटन किया तो नेपाल की ओर से कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की गई और उन्होंने कहा ये हिस्सा तो हमारा है। लेकिन फिलहाल अभी ये भारत के कंट्रोल में है, भारत यहाँ पर शासन कर रहा है। चलिए, तो ये नेपाल की बात है। अगर आप इस टॉपिक पर नेपाल के साथ जो हमारा विवाद है इस पर आप एक डिटेल वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं इस पर एक डिटेल वीडियो बना दूंगा। चलिए अगला स्टेट देखें जो हमारे साथ सीमा बनाता है अगला देश, वो है म्यांमार। म्यांमार किसी समय में भारत का ही हिस्सा था, तब इसे वर्मा के नाम से जाना जाता था और 1935 में इंडियन काउंसिल एक्ट 1935 के अंतर्गत वर्मा को भारत से अलग कर दिया गया। फिलहाल ये बहुत पुरानी बात है। अभी की हम बात करें तो हमारा एक पड़ोसी देश है और इसके साथ जो हमारी सीमा है वो आप देख सकते हैं वो है 1643 किलोमीटर लंबी हमारी सीमा है। और देखें ज़रा कौन कौन से स्टेट इसके साथ बाउंड्री शेयर करते हैं, तो बड़ी आसानी से आप देख पाओगे। देखिए ये जो रेड लाइन आपको दिखाई दे रही है ये वाली, ये है बाउंड्री, ये है बॉर्डर म्यांमार और इंडिया का। अब हम देखते हैं इसके साथ कौन कौन से स्टेट शेयर कर रहे हैं बाउंड्री। सबसे पहले आपको देखिए अरुणाचल प्रदेश दिखाई दे जाएगा। सेकंड नंबर आओगे तो ये देखिए नागालैंड, ये वाला इलाका नागालैंड का है। देन नीचे मणिपुर और फोर्थ नंबर पे मिजोरम। तो अगर हम देखें कि कौन कौन से स्टेट हैं जो सीमा बना रहे हैं म्यांमार के साथ, तो आप स्पष्ट रूप से देख पाओगे अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। ये वो चार राज्य हैं जो सीमा बनाते हैं म्यांमार के साथ, अरुणाचल, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर। और सीमा की लंबाई है 1643 किलोमीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जो स्टेट है वो है भूटान। ठीक है, अब देखिए मैं बार बार स्टेट क्यों बोल रहा हूँ ये भी मैं आपको बता दूं, क्योंकि राजनीति विज्ञान में जो सही शब्द है किसी भी देश के लिए वो राज्य ही होता है, ध्यान रखना। भारतीय संविधान में भी भारत को एक राज्य कहकर ही संबोधित किया गया है। भारतीय संविधान में एक बार भी देश या राष्ट्र शब्द का इस्तेमाल नहीं हुआ है, ध्यान रखना। तो जो पॉलिटिकल साइंस की लैंग्वेज में जो सही वर्ड होता है किसी भी देश के लिए वो स्टेट ही होता है ऑफिशियली। हम बोल देते हैं वो बात और है कि देश है, राष्ट्र है, लेकिन सही जो है वो राज्य ही होता है, ध्यान रखना इस बात को। लेकिन चलिए फिलहाल हम यहाँ देश ही कह देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगला जो देश है जो हमारे साथ सीमा बना रहा है वो है भूटान। भूटान के साथ हमारे संबंध बेहद ही अच्छे हैं, बहुत ही अच्छे संबंध है भूटान के साथ। और सीमा बहुत छोटी सी है, तकरीबन तकरीबन 700 किलोमीटर की है या 699 किलोमीटर है एग्जैक्ट। और हम देखते हैं कि कौन-कौन से स्टेट जो है सीमा बना रहे हैं भूटान के साथ, तो ये आपको दिखाई दे जाएगा, ये है भूटान। और जरा आप देख लो भूटान के साथ कौन-कौन जो है बाउंड्री शेयर कर रहा है। तो सबसे पहले तो देखिए मैं आपको बता दूं, सिक्किम इसमें शामिल है, आपको स्पष्ट रूप से दिखाई जाएगा। अरुणाचल प्रदेश इसमें शामिल है, दिखाई दे जाएगा। इसके अलावा असम भी बाउंड्री शेयर कर रहा है, देखिए ये असम की राजधानी है दिसपुर। और ये जो वेस्ट बंगाल ऊपर की ओर जा रहा है, देखिए पतला पतला सा, ये भी बाउंड्री शेयर करता है भूटान के साथ, ध्यान रखना, ठीक है, ये भी बाउंड्री शेयर कर रहा है। तो टोटल स्टेट कितने हो गए? टोटल स्टेट हो गए चार, ठीक है, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम। ठीक है, ये वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल भी है, ध्यान रखना। एनडीए में पूछा गया प्रश्न है, संभवतः सीडीएस में पूछा गया प्रश्न है ये कि बताइए निम्न में से कौन सा स्टेट भूटान के साथ सीमा साझा नहीं करता है। ठीक है, तो वेस्ट बंगाल जो ऑप्शन में था बहुत सारे लोगों ने उसे टिक किया क्योंकि भूटान से काफ़ी नीचे पड़ जाता है वेस्ट बंगाल, तो लोगों का ये सवाल गलत हो गया था। तो मैप से आप पढ़ोगे तो आपका गलत नहीं होगा, ध्यान रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। ठीक है, तो भूटान के साथ सीमा साझा करता है पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल और असम, और सीमा की लंबाई है 699 किलोमीटर। ठीक, आगे हम बढ़े तो अंतिम जो है राज्य या अंतिम देश जो हमारे साथ सीमा बनाता है विद्यार्थियों, वो है अफगानिस्तान। ठीक, अफगानिस्तान की जो टोटल सीमा है हमारे साथ वो बहुत थोड़ी है, 106 किलोमीटर है। और अगर हम देखें कि कौन सा स्टेट सीमा साझा करता है अफगानिस्तान के साथ, तो वो है लेह लद्दाख। लेकिन विद्यार्थियों मैं आपको बता दूं कि ऑफिशियली हमारी इसके साथ कोई सीमा नहीं है। इसलिए नहीं है क्योंकि अफगानिस्तान जिस एरिया के साथ सीमा बनाता है वो एरिया भारत के कब्जे में नहीं है। अच्छा, कहाँ सीमा बना रहा है, तो देखो ये अफगानिस्तान है और देखो यहाँ कहीं ये देखिए इसका बॉर्डर है, यहाँ कहीं कोने में ऊपर को आकर जो है लद्दाख की तरफ जो है सीमा बना रहा है। अब ये जो ऊपर वाला हिस्सा जो आप देख रहे हैं, ये वाला, ये ये तो हमारे पास है नहीं, ये तो पीओके है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है, ये तो ये हमारे पास नहीं है। तो हमारे पास नहीं है इसलिए अफगानिस्तान के साथ हम सीधे सीधे सीमा नहीं बनाते हैं। लेकिन हाँ, ऑफिशियली तो है ही, नक्शा जो है वो तो सीमा बनाता है, लेकिन हमारा कब्जा अभी यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो जब हम पीओके को अपने में मिला लेंगे, बिल्कुल मिला ही लेंगे, आज नहीं तो कल ये मिलना ही है, तो जब हम मिला लेंगे तब हमारी बाउंड्री हो जाएगी अफगानिस्तान के साथ, सीधे सीधे 106 किलोमीटर लंबी बाउंड्री होगी हमारे साथ अफगानिस्तान की, ठीक है। अभी हम देखें कि कौन सा स्टेट के साथ बना, बना, बनाएगा या बना रहा है, हालांकि वो पाकिस्तानी कब्जे में है, तो वो है लेह और लद्दाख, ध्यान रखिएगा। पहले यहाँ पर जम्मू कश्मीर होता था, लेकिन अब जम्मू कश्मीर को दो हिस्सों में बांट दिया गया है, तो अब जो बाउंड्री शेयर करता है इसके साथ वो है लद्दाख। चलिए, तो ये वो स्टेट थे हमारे जो विभिन्न इंटरनेशनल बाउंड्रीज शेयर कर रहे थे। अब जरा हम इसका क्विक रिवीजन कर लेते हैं जल्दी से कि कौन-कौन से हमने यहाँ पर पढ़े आज। चलिए जरा क्विक रिवीजन मार लेते हैं यहाँ पर, इसको इसी मैप से आप इसको देख करके बता पाओगे। चलिए एक एक करके जल्दी से इसका रिवीजन कर लेते हैं कि हमने कौन-कौन से स्टेट्स को आज पढ़ा। सबसे पहले देखते हैं पाकिस्तान। तो पाकिस्तान के साथ देखिए कौन-कौन सीमा बना रहा है। गुजरात सीमा बना रहा है, राजस्थान सीमा बना रहा है, पंजाब सीमा बना रहा है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। अफगानिस्तान की बात करें तो अफगानिस्तान भी लद्दाख के साथ सीमा बनाता है। बात करें चाइना की तो चाइना के साथ सीमा बना रहा है देखिए लद्दाख, हिमाचल, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। नेपाल की हम बात करें तो नेपाल के साथ सीमा बना रहा है उत्तराखंड, यूपी, बिहार, सिक्किम और वेस्ट बंगाल। देखिए ये येलो कलर में आपको दिख जाएगा, ठीक है, ये सीमा बना रहा है नेपाल के साथ। भूटान की हम बात करें तो आप भूटान भी देख ही लीजिए, भूटान के साथ सीमा बना रहा है सिक्किम, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश और असम, सीधे सीधे आप देख सकते हो। आगे आ जाएं तो बांग्लादेश, <clears throat> बांग्लादेश के साथ सीमा बना रहा है पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। और अंतिम है म्यांमार, तो म्यांमार के साथ जो सेवन सिस्टर्स हैं वो सीमा बना रहे हैं अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, ये सीमा बना रहे हैं विद्यार्थियों म्यांमार के साथ। तो ये थे हमारे भारत के बाउंड्रीज जो शेयर हो रही हैं <clears throat> विभिन्न राज्यों के साथ। अब यहाँ पर देखिए एक पॉइंट और है जो मैं आपको बता दूं, वो पॉइंट है कि भारत की जो विभिन्न रेखाएं हैं उनके कुछ इंपॉर्टेंट नाम हैं जो आपसे पेपर में पूछ लेता है। जैसे इसको भी जल्दी से देख लेते हैं, तो वो है जीरो लाइन। जैसे बहुत बार पेपर में पूछा गया है कि बताइए जीरो लाइन किन किन क्षेत्रों के बीच में है, तो जीरो लाइन है विद्यार्थियों त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच में। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि त्रिपुरा ऐसा स्टेट है जो तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है।
तो त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच में जो स्पेशली लाइन है उस लाइन को हम कहते हैं जीरो लाइन। ध्यान रखिएगा, पेपर में पूछी गई है। जीरो लाइन किसके बीच में है? त्रिपुरा और बांग्लादेश। ये मैप है, इससे आप बड़ी आसानी से देख सकते हो। <clears throat> ठीक है, तो इस रंग में जो भी आपको इलाका दिखाई दे रहा है ये बांग्लादेश का है, और आप देखोगे यह है त्रिपुरा, इधर से भी बांग्लादेश से घिरा है, इधर से भी घिरा है, इधर से भी घिरा है, इधर से भी घिरा है। तो तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, केवल एक ओर से इंडिया से जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो इसकी लाइन को हम बोलते हैं जीरो लाइन। अगला है विद्यार्थियों मैकमोहन रेखा। <clears throat> जैसा कि मैंने अभी इसके बारे में बताया था कि सामान्य रूप से इसे भारत और चीन के बीच में जो सीमा रेखा है उसे माना जाता है। इस रेखा को खींचा गया था 27 अप्रैल 1927 को। अब इसकी लोकेशन किधर है मैप पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। तो देखो मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं। एक्चुअल में जो पूरी बाउंड्री है, अब वैसे तो पूरी बाउंड्री ये है, अगर हम चाइना के साथ बाउंड्री देखें तो ये है पूरी की पूरी, लेकिन ये पूरी बाउंड्री मैकमोहन नहीं है। मैकमोहन वाली बाउंड्री ये है विद्यार्थियों स्पेशली। ठीक है, ये भूटान के पूर्वी हिस्से से शुरू होती है, ये भूटान का ईस्ट रीजन है, यहां से शुरू होती है और जाती है इस हिस्से तक जहां से ब्रह्मपुत्र नदी भारत में एंटर करती है, ध्यान रखना। तो ये जो इलाका आपको दिख रहा है एक्चुअल में ये है, ये है मैकमोहन रेखा। ठीक है, बिल्कुल बाकायदा देखिए लिखा हुआ है मैकमोहन लाइन डिस्प्यूटेड बॉर्डर। ठीक है, तो ये इलाका है विद्यार्थियों मैकमोहन लाइन, ना कि ये पूरी की पूरी बाउंड्री। इस बात को समझिए। और कहां से कहां तक जाती है ये? तो मैकमोहन लाइन शुरू होती है भूटान के पूर्व से और ब्रह्मपुत्र नदी जहां पर भारत में एंटर करती है, तो ब्रह्मपुत्र नदी जहां पर भारत में एंटर करती है उस जगह का नाम है कोरबा गार्ज। ध्यान रखना, कोरबा गार्ज। अगर कोई प्रश्न पूछ ले कि ब्रह्मपुत्र नदी भारत में कहां से एंटर करती है तो वो जगह है कोरबा गार्ज। तो भूटान के पूर्व से लेकर कोरबा गार्ज तक हमें मिलती है मैकमोहन रेखा। ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, काफ़ी महत्वपूर्ण है। ज़्यादातर लोग इस बात को समझते नहीं हैं कि एक्चुअल में मैकमोहन लाइन किधर है। ठीक है, खींचा गया था इसको 27 अप्रैल 1927 को। ठीक, ये है मैकमोहन लाइन। चलिए आगे देखें, अगली लाइन है हमारे पास रेड क्लिफ लाइन। सबको पता है इसके बारे में। रेड क्लिफ रेखा खींची गई थी 17 अगस्त 1947 को भारत और पाकिस्तान के बीच में।
और इसको जो बॉर्डर कमीशन था उसने इसको खींचा था, और इसको खींचने वाले व्यक्ति थे सर सिरिल रेडक्लिफ, और उन्हीं के नाम पर इसको रेडक्लिफ लाइन कहा जाता है। अब ये लाइन जब उन्नीस सौ सैंतालीस में खींची गई थी तो देखो दो जगह थी, ठीक है, ये दो जगह थी। कहाँ कहाँ? एक तो ये हमें दिखाई दे रही है, इसके अलावा एक ये दिखाई दे रही है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि 1947 में जब पाकिस्तान बना तो उस समय दो पाकिस्तान थे, एक पाकिस्तान था ये, एक पाकिस्तान था ये, जो बाद में जाकर के 1971 में बांग्लादेश बन गया। तो रेड क्लिफ लाइन जिस समय खींची गई थी उस समय दो इलाकों में खींची गई थी, एक इलाका ये था, एक इलाका ये था। इन दोनों इलाकों में लाइन खींची गई थी रेड क्लिफ लाइन। हालांकि ये जो पूर्वी पाकिस्तान, इसको हम कहते थे पूर्वी पाकिस्तान, देखिए लिखा हुआ ईस्ट पाकिस्तान, तो इस पूर्वी पाकिस्तान को बाद में 1971 में इंदिरा गांधी के शासनकाल में इसको स्वतंत्र करा दिया गया पाकिस्तान से, और एक नया देश बना बांग्लादेश, और ये लाइन यहाँ पर समाप्त हो गई। लेकिन जब खींची गई थी तब दो जगह थी ये, ठीक है, ध्यान रखना, ये बात कम लोगों को पता है, ये तो सब जानते हैं। देखिए रेड क्लिफ लाइन किधर है तो सबको पता है, सब बता देंगे किस किस के बीच में है, तो भारत पाकिस्तान के बीच में, लेकिन एग्जैक्ट लोकेशन किधर थी ये आपको यहीं पता चलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है एल ओ सी, इसका नाम आपने खूब सुना होगा, जब हम छोटे थे तो हमें एक पिक्चर भी दिखाई गई थी हॉल में, एल ओ सी कारगिल, शायद आपने भी देखी होगी। चलिए, तो एल ओ सी का मतलब है लाइन ऑफ कंट्रोल, सबको पता है ये बात, लाइन ऑफ कंट्रोल इसका पूरा नाम है एल ओ सी। और एल ओ सी जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच में है। खींचा गया था इसको 1972 में शिमला एग्रीमेंट के बाद, ठीक है। 1971 में जब भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ और पाकिस्तान वो युद्ध हार गया और बांग्लादेश बना, उसके बाद भारत और पाकिस्तान के बीच एक समझौता हुआ जिसे हम कहते हैं शिमला समझौता। उसी के बाद एल ओ सी आई। मैं आपको दिखा देता हूं मैप पर एल ओ सी किधर है। तो देखिए ये जो लाइन आपको दिखाई दे रही है ये है L O C, line of control. लेकिन ये मैं स्पष्ट कर दूं कि ये कोई ऑफिशियल लाइन नहीं है, ना ही भारत इसको अपनी ऑफिशियल लाइन मानता है, ना ही पाकिस्तान। देखिए जहां कहीं भी मैप पे आपको जो डॉटेड लाइन दिखती है इसका मतलब होता है डिस्प्यूटेड बॉर्डर, ध्यान रखना, ठीक है। देखिए साफ साफ लिखा हुआ है, ये भी डॉटेड लाइन है, क्या लिखा है? लिखा हुआ है डिस्प्यूटेड एरियाज, ठीक है। तो ये डिस्प्यूटेड है, क्यों? क्योंकि भारत की जो सीमा है वो ये एक्चुअल में ये नहीं है, भारत की सीमा तो ये है, ये वाली, ये पूरी की पूरी ये भारत है। अभी क्या है, ये है एल ओ सी और ऊपर वाला हिस्सा है पी ओ के, ठीक है, ऊपर वाला हिस्सा है विद्यार्थियों पी ओ के, जिस पर पाकिस्तान ने कब्जा कर रखा है। अब ये सीज फायर लाइन है, इसके एक तरफ पाकिस्तान है, एक तरफ पाकिस्तान की आर्मी रहती है और एक तरफ इंडियन आर्मी रहती है। दोनों जो है आए दिन बम फोड़ते रहते हैं एक दूसरे के ऊपर। आपने देखा होगा सीज फायर का उल्लंघन हो गया, न्यूज़पेपर में आए दिन निकलती रहती है खबर। जब वो एक गोली मारते हैं तो हम भी आठ दस रॉकेट या आठ दस जो हमारे पास हॉवित्जर गन है उससे हम फायर करके धुआं धुआं कर देते हैं।
तो ये तो चलता रहता है भारत पाकिस्तान के बीच, सामान्य बात है। तो ये है एल ओ सी, ध्यान रखना, और ये कोई ऑफिशियल लाइन नहीं है। जब हम पाकिस्तान, जब हम इस क्षेत्र पर कब्जा कर लेंगे, बिल्कुल कर ही लेंगे, आज नहीं तो कल, ठीक है, तब ये लाइन खत्म हो जाएगी और तब जो हमारी नेचुरल बाउंड्री है, जो साम, जो हमें ऑफिशियल जो हमारी बाउंड्री है वो हमें मिल जाएगी और ये लाइन खत्म हो जाएगी, ठीक है। तो ये एल ओ सी है, ध्यान रखिएगा। लोकेशन आपको समझ आई गई होगी। चलिए आगे देखते हैं। आगे है L A C. L A C है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, वो थी L O C, line of control, और ये है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। किसके बीच में है? भारत और चीन के बीच में है। खींची गई थी 1962 में। उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन के बीच एक युद्ध हुआ था, जो युद्ध भारत हार गया और उसके बाद ये लाइन इंप्लीमेंट में आई। कहां पर है तो जरा देख लेते हैं। देखो भाई, ये है लाइन जो आपको दिखाई दे रही है, ये रही, ठीक है। ये है वो लाइन जिसे हम जानते हैं एल ए सी के नाम पर। देखिए ये है गलवान वैली, इसका नाम आपने अभी खूब सुना होगा, काफ़ी चर्चा में रही। यही गलवान वैली है जहाँ पर इंडिया और चाइनीज सोल्जर के बीच में एक विवाद हो गया। और ये है पेंगोंग लेक जो इंडिया और चाइना के बॉर्डर पर है। सत्तर परसेंट इसका जो सत्तर परसेंट इसका हिस्सा है वो चाइना के पास है और तीस परसेंट करीब हमारे पास है, ठीक है। तो ये यही जो लाइन है विद्यार्थियों, यही है आपकी एल ए सी। और ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं, ये वाला हिस्सा, ये ये है अक्साई चिन, ध्यान रखना, अक्साई चिन। अब ये हिस्सा हमारा है लेकिन चाइना ने इस पर कब्जा कर लिया है। उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में ही इस पर कब्जा कर लिया था, तो तब से उन्हीं के पास है। तो ये जो लाइन आपको दिखाई दे रही है ये है विद्यार्थियों एल ए सी, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो ये ये था हमारा छोटा सा टॉपिक जो आज हमने कवर किया। इसमें हमने भारत की जितनी भी Land Boundaries थी उनको मैप के माध्यम से पढ़ लिया। उम्मीद करता हूँ वीडियो में आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी और कुछ नई जानकारी मिली होगी। तो अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ। जय हिंद, जय भारत।